आइए देखते हैं GK/GS 50 question, अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर वन, राज्यपाल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? ऑप्शन नंबर वन प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर सी विधानसभा, ऑप्शन नंबर डी मुख्यमंत्री। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। राज्यपाल की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा पाँच वर्ष के लिए की जाती है। इसके साथ यह भी वर्णित है कि वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत कार्य करेगा। यह पाँच वर्ष से पहले भी हटाया जा सकता है। यह राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन कार्यभार ग्रहण करेगा? ऑप्शन नंबर वन सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, ऑप्शन नंबर बी लोकसभा का अध्यक्ष, ऑप्शन नंबर सी मंत्रिपरिषद, ऑप्शन नंबर डी प्रधानमंत्री। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उपराष्ट्रपति तथा दोनों की अनुपस्थिति में सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के क्रियाकलापों का संवहन या संवहन करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वोल्गा नदी कहाँ गिरती है? ऑप्शन नंबर वन लाल सागर में, ऑप्शन नंबर बी कैस्पियन सागर में, ऑप्शन नंबर सी काला सागर में, ऑप्शन नंबर डी भूमध्य सागर में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कैस्पियन सागर में। वोल्गा नदी कैस्पियन सागर में गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलित कीजिए। नंबर वन चंद्र ग्रहण, नंबर दो नंबर बी उपग्रह और यूरेनस, नंबर सी उच पूछल तारा और थ्री मैरिनर, नंबर डी कृत्रिम उपग्रहयान और नंबर फोर में इधर हेली। कूट नंबर वन ए और ए बी सी डी को मिलाना है। पहला नंबर वन ग्रह, ग्रह से यहाँ हो जाएगा नंबर दो यूरेनियस यूरेनस, उसके बाद उपग्रह से चंद्रमा, उपग्रह से चंद्रमा वन यहाँ हो जाएगा। उसके बाद पूछल तारा का हेली होता है, पूछल तारा का चार नंबर यहाँ तीन नंबर में और मैरिनर चार नंबर में हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number one. Next question, निम्न में कौन लौह क्षेत्र है? Option number one Siwan, option number B Jharia, option number C Kudremukh, option number D Singhbhum. इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी कुद्रेमुख। कर्नाटक में देश का वन बटा सिक्स भाग लौह अयस्क प्राप्त करता है। कर्नाटक के बाबू बुदन, काला, मेडागुडी और कुमेद्र क्षेत्रों में चित्रदुर्ग, शिवमोगा में लोहा प्राप्त होता है। झरिया झारखंड में स्थित कोयला की खान है। यहाँ ब्यूटुमिनस प्रकार की कोयला पाया जाता है। सिंहभूम जिला झारखंड का प्रमुख लौह अयस्क का केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कहाँ जल विद्युत गृह स्थित है? ऑप्शन नंबर वन कोयना में, option number B Naveli, option number C Kath Kathgodam, option number D Trombay. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Koyna. Maharashtra जल विद्युत उत्पादन में अग्रणी है। यहाँ खोपोली, मीरा, कोयना पूर्ण महत्वपूर्ण जल विद्युत केंद्र है। ट्राम्बे महाराष्ट्र के तापीय विद्युत केंद्र है। काठगोदाम आंध्र प्रदेश का ताप विद्युत केंद्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शेरशाह सूरी का मकबरा स्थित है। Option number one Agra, option number B Sasaram Bihar, option number C Delhi, option number D Aurangabad. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Sasaram Bihar में है। शहरी शेरशाह का मकबरा सासाराम बिहार में स्थित है। अपने जीवन काल में ही मकबरा स्थापत्य कला और पराकाष्ठा और इससे पुरानी शैली की पराकाष्ठा और नई शैली के प्रवर्तक देखा जा सकता है। डमरू की शक्ल में दिखने वाले मकबरे पर हिंदू मंदिरों का भी प्रभाव देखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रैयतवाड़ी प्रथा प्रारंभ की थी। Option number one Thomas Munro ने, option number B Martin Bird ने, ऑप्शन नंबर सी कॉर्नवालिस ने, option number D Lord Dalhousie ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Thomas Munro ने। रैयतवाड़ी व्यवस्था में प्रत्येक पंजीकृत भूमिदार भूमि का स्वामी होता है, जो सरकार को लगान देने के उत्तर लगान देने के लिए उत्तरदायी होता है। उसके पास भूमि को रहन <clears throat> रखने व बेचने का अधिकार होता था। भूमि न देने की स्थिति में उसे भू स्वामित्व के अधिकार से वंचित कर दिया जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। Option number one Kusum Rai, option number B Rabri Devi, option number C Veena Shahi, option number D Prabhavati Gupta. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Rabri Devi. Next question, मुद्रा राक्षस का लेखक निम्न में कौन है? Option number one Ashwaghosh, option number B Visakh Dutt, option number C Kalidas, option number D Bhasa. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Visakh Dutt. Mudra Rakshas की रचना विशाख दत्त ने की थी। इससे प्राचीन भारत के प्रथम बृहद और शक्तिशाली साम्राज्य मौर्य राजवंश के इतिहास के बारे में तत्कालीन समाज की जानकारी प्राप्त होती है। कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम जैसे महत्वपूर्ण नाटक लिखे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसार अस्थिर और क्षणिक है का निम्न में से संबंध है। ऑप्शन नंबर वन बौद्ध, option number B Jain, option number C Gita, option number D Vedanta. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बौद्ध। सर्वप्रथम सर्वप्रथम महात्मा बुद्ध ने संसार को अस्थिर और क्षणिक कहा था, जिसे क्षण भंगवाद के नाम से भी जाना जाता है। बुद्ध के उपदेशों का सार एवं उनकी महत्व संपूर्ण शिक्षाओं का आधार स्तंभ है। संसार की सभी वस्तुएं कार्य और कर्म पर निर्भर करती है। किसी वस्तु के होने पर सम उत्पाद किसी अन्य वस्तु की उत्पत्ति से। नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्मोस्टेट संबंधित है। ऑप्शन नंबर वन आर्द्रता से, ऑप्शन नंबर बी तापक्रम से, ऑप्शन नंबर सी हवा से, ऑप्शन नंबर डी बादल से। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तापक्रम से। थर्मो तापक्रम को स्थिर बनाए रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चूना पत्थर का रासायनिक नाम है। Option number one calcium carbonate, option number B magnesium chloride, option number C sodium chloride, option number D sodium sulphide. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A calcium carbonate. चूना पत्थर का रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट है। इसका प्रयोग सीमेंट बनाने में, कपड़े धोने वाले साबुन बनाने में, दंतमंजन तथा मूर्ति बनाने में प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीतल मिश्रण है। ऑप्शन नंबर वन टीन प्लस चांदी का, option number B tin plus जस्ता का, option number C tin plus तांबा का, ऑप्शन नंबर डी जस्ता प्लस तांबा का। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जस्ता प्लस तांबा का। पीतल का निर्माण जेड एन, पीतल का निर्माण पीतल का निर्माण जस्ता यानी जेड एन व तांबे का निर्माण सी you copper के मिश्रण से होता है। यह एक मिश्र धातु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा केंद्र सरकार नहीं लगाती है? ऑप्शन नंबर वन उपहार कर, ऑप्शन नंबर बी मनोरंजन कर, ऑप्शन नंबर सी व्यक्तिगत आय कर, ऑप्शन नंबर डी निगम कर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मनोरंजन कर। मनोरंजन कर राज्य सरकार द्वारा लगाया जाता है और वसूला भी जाता है, जबकि उपहार कर, व्यक्ति कर तथा निगम कर केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूमि विकास बैंक का कौन सा कार्य सत्य है? ऑप्शन नंबर वन दीर्घकालीन ऋण कृषकों को उपलब्ध कराना, ऑप्शन नंबर बी अल्पकालीन ऋण कृषकों को उपलब्ध कराना, ऑप्शन नंबर सी बड़े उद्योगों के लिए ऋण उपलब्ध कराना, ऑप्शन नंबर डी लघु उद्योगों के लिए ऋण उपलब्ध कराना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन दीर्घकालीन ऋण कृषकों को उपलब्ध कराना। किसानों के दीर्घकालीन वित्तीय आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए भूमि विकास बैंकों की स्थापना की गई थी। भूमि खरीदने, भूमि पर अस्थायी सुधार करने अथवा पुराने ऋणों का भुगतान करने आदि के लिए दीर्घकालीन ऋणों की व्यवस्था करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? ऑप्शन नंबर वन आयु पैंतीस वर्ष हो, ऑप्शन नंबर बी पढ़ा लिखा हो, ऑप्शन नंबर सी संसद चुने जाने की योग्यता रखता हो, ऑप्शन नंबर डी देश का नागरिक हो। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पढ़ा लिखा हो। न, ये कोई जरूरी नहीं है। राष्ट्रपति पद के निर्वाचन हेतु शिक्षित होना अनिवार्य नहीं है, इसका संविधान में कहीं उल्लेख नहीं मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह धन विधेयक है, इसका निर्णय कौन करती है या करता है? ऑप्शन नंबर वन राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर बी प्रधानमंत्री, ऑप्शन नंबर सी लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन नंबर डी मंत्री परिषद। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष। अनुच्छेद 110 के 3 के अनुसार यदि यह प्रश्न उठता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, तो उस पर लोकसभा के अध्यक्ष का निर्णय अंतिम होगा। धन विधेयक लोकसभा में ही प्रस्तुत किया जाता है तथा लोकसभा के पास होने के बाद इसे राज्यसभा के अनुमोदन के लिए राज्यों के पास भेजा जाता है और लोकसभा पर निर्भर रहता है। यदि बिना किसी संशोधन के राज्यसभा इसे चौदह दिन तक रोके रखती है तो उसे पारित मान लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रहों के बारे में निम्न में क्या सत्य है? ऑप्शन नंबर वन, ये प्रकाशहीन होते हैं किंतु चमकते नहीं। ऑप्शन नंबर बी, ये अप्रकाशमान होते हुए भी चमकते हैं। गलती हो गया, म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी, ये प्रकाशवान होते हैं किंतु चमकते नहीं। ऑप्शन नंबर डी, ये प्रकाशवान भी हैं और चमकते भी हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये अप्रकाशमान होते हुए भी चमकते हैं। ग्रह प्लेनेट खगोलीय पिंड होते हैं, वे स्वयं के प्रकाश से न प्रकाशित होकर तारों के प्रकाश से प्रकाशित होते हैं। हमारे सौर मंडल के सभी ग्रह भी एकमात्र तारे सूर्य के प्रकाश के प्रकाशित होते हैं। ये सभी ग्रह सूर्य का ही चक्कर लगाते हैं, जबकि उपग्रह ग्रहों का चक्कर लगाते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मराठों के उत्क्रमण का निम्न में से कौन सा कारण नहीं है? ऑप्शन नंबर वन धार्मिक चेतना, ऑप्शन नंबर बी भौगोलिक सुरक्षा, ऑप्शन नंबर सी राजनैतिक जागृति, ऑप्शन नंबर डी उच्च नेतृत्व शक्ति। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राजनैतिक जागृति। मराठों के उत्थान के लिए शिवाजी के उच्च सैनिक नेतृत्व के साथ साथ उनकी सुरक्षित भौगोलिक परिस्थितियों तथा धार्मिक कारण हिंदू पद पदशाही की स्थापना की भी उत्तरदायी रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर का मकबरा कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर वन सिकंदरा में, ऑप्शन नंबर बी आगरा में, ऑप्शन नंबर सी औरंगाबाद में, ऑप्शन नंबर डी फतेहपुर सीकरी में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिकंदरा में। अकबर ने सिकंदरा में स्थित मकबरे की योजना स्वयं बनाई थी, परंतु 1612 ईस्वी में अंतिम रूप से इसका निर्माण जहांगीर ने करवाया था। पिरामिड के आकार के बने इस पंचमंजिले मकबरे की सबसे ऊपरी मंजिल पर मंजिल का निर्माण संगमरमर द्वारा जहांगीर ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी की वकालत किसने किया था? Option number one Lord Macaulay, option number B Lord Dalhousie, option number C Charles Wood, option number D Lord Curzon. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A Lord Macaulay ने। लॉर्ड मैकाले ने अपने 1835 के शिक्षा पात्र में शिक्षा के माध्यम के रूप में अंग्रेजी व पाश्चात्य शिक्षा की वकालत की थी। उसने कहा था कि भारतीय साहित्य यूरोप की एक अलमारी के लायक भी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार में जायद की फसल उगाने वाले जिलों में कौन सा शामिल नहीं है? Option number one Darbhanga, option number B Muzaffarpur, option number C Saharsa, option number D Singhbhum. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Singhbhum. Next question, Angkor Wat का मंदिर कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर वन जावा में, ऑप्शन नंबर बी सुमात्रा में, ऑप्शन नंबर सी कंबोडिया में, ऑप्शन नंबर डी चंपा में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कंबोडिया में। अंकोर वाट का विष्णु मंदिर कंबोडिया में स्थित है। इसका निर्माण 1125 ईस्वी में कंबुज नरेश सूर्य वर्मन द्वितीय ने कराया था। यह मंदिर प्राचीन यशोध यशोधरापुर में बना है। रामायण की संपूर्ण कथा को इसमें मूर्त रूप प्रदान किया गया है। इसके अतिरिक्त महाभारत तथा पुराणों के दृश्य, यक्ष, किन्नर, गंधर्वों को जगह जगह चिन्हित किया गया है। इस पर भारतीय स्थापत्य कला का स्पष्ट प्रभाव दृष्टिगोचर मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन निम्न में से निम्न में कौन सा सबसे उचित है? ऑप्शन नंबर वन ऊपर का काले नीचे का उजला, ऑप्शन नंबर बी ऊपर का उजला नीचे के काला, ऑप्शन नंबर सी काला, ऑप्शन नंबर डी मात्र उजला। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ऊपर का उजला और नीचे का काला। श्वेत रंग का प्रकाश पूर्णतः परावर्तक है, जिससे बहुत कम मात्रा में ऊष्मा अवशोषित हो पाती है। अतः छाते की ऊपरी सतह में सफेद होने से गर्मी में धूप से बचा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसमें कार्बन मिलता है? Option number one lignite, option number B tin, option number C चांदी, ऑप्शन नंबर डी लोहा। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A lignite. Lignite कोयला है, जलते समय अधिक धुआं देता है। इसमें कार्बन का अंश 45% से लेकर 55% तक होता है। यह कोयला राजस्थान के पालना, तमिलनाडु के अर्काट एवं कश्मीर के करेवा क्षेत्र में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार का देश में सब्जी उत्पादन में स्थान है। ऑप्शन नंबर वन तीसरा, ऑप्शन नंबर बी पांचवा, ऑप्शन नंबर सी छठा, ऑप्शन नंबर डी सातवां। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तीसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑपरेशन फ्लड दो का संबंध निम्न में से निम्न में किससे संबंध है? ऑप्शन नंबर वन बाढ़ की रोकथाम, ऑप्शन नंबर बी दूध आपूर्ति, ऑप्शन नंबर सी मत्स्य उत्पादन, ऑप्शन नंबर डी स्वच्छ जलापूर्ति। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दूध उत्पादन से। ऑपरेशन फ्लड योजना देश में दूध उत्पादन के वृद्धि के लिए चलाई गई योजना है। यह योजना श्वेत क्रांति के नाम से भी जानी जाती है। यह योजना तीन चरणों पर 1970 से 78, 78 से 85 और 85 से 94 तक चलाई गई, जिसमें परिणाम दूध उत्पादन में असतित वृद्धि हुई और भारत विश्व में प्रथम दूध उत्पादन देश बन गया। वर्ग ऑपरेशन फ्लड दूध का संबंध डॉक्टर वर्गीस कुरियन को जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी जहाज को सबसे कम समय में एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए निम्न में से किसे मार्ग बनाना चाहिए? ऑप्शन नंबर ए समुद्री धारा, ऑप्शन नंबर बी समुद्री हवा, ऑप्शन नंबर सी देशांतर, ऑप्शन नंबर डी अक्षांश। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी देशांतर को। किसी जहाज को एक स्थान से दूसरे स्थान तक कम समय में पहुंचने के लिए यात्रा देशांतर के सापेक्ष करनी होगी। 180 डिग्री देशांतर पर पूरब से पश्चिम जाने पर एक दिन कम हो जाता है और पश्चिम से पूरब जाने पर एक दिन बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में सबसे छोटा महाद्वीप कौन है? Option number A Antarctica, option number B Asia, option number C Europe, option number D Australia. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D Australia. Australia विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। इसका भू क्षेत्र विश्व के कुल क्षेत्रफल का 5.2% है, जबकि एशिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, जिसका भू क्षेत्र विश्व के कुल क्षेत्रफल का 29.5% है। ऑस्ट्रेलिया के पश्चात यूरोप और उसके पश्चात अंटार्कटिका छोटे महाद्वीप है। एक प्रकार से आकार में अंटार्कटिका पांचवा और यूरोप का छठवां तथा ऑस्ट्रेलिया का सातवां स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हल्दिया बंदरगाह से कौन सी वस्तु आयात की जाती है? ऑप्शन नंबर वन मत्स्य, option number B heavy machine tools, option number C इस्पात, ऑप्शन नंबर डी पेट्रोलियम पदार्थ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पेट्रोलियम पदार्थ। पश्चिम बंगाल स्थित हल्दिया बंदरगाह कोलकाता तक न पहुंच पाने वाले बड़े बड़े जलयानों के लिए विशेष रूप से कोलकाता के सहायक बंदरगाह के रूप में विकसित किया गया है। यह हुगली नदी के ठीक मुहाने पर स्थित है। यहाँ पेट्रोलियम आयात की विशेष सुविधाएं विकसित की गई हैं। हल्दिया रिफाइनरी तेल की स्थापना भी की जा चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार सरोवर बांध किस नदी में बनाया जा रहा है? Option number A Narmada, option number B Chambal, option number C Sutlej, option number D Mahanadi. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए नर्मदा में। 18 अक्टूबर 2000 को, को सर्वोच्च न्यायालय नर्मदा नदी पर निर्मित हो रहे सरदार सरोवर बांध की ऊंचाई 138 मीटर करने की अनुमति दे दी थी। गत वर्ष यह उन ऊंचाई 90 मीटर तक बढ़ाने की अनुमति दी गई थी। इस परियोजना से गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश को जल प्राप्त होता है। Next question, Vasco da Gama Bharat कब आया था? ऑप्शन नंबर वन चौदह सौ छियानवे, ऑप्शन नंबर बी चौदह सौ संतानवे, ऑप्शन नंबर सी चौदह सौ अंठानवे, ऑप्शन नंबर डी सोलह सौ। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में आया था, 17 मई को। वास्को डी गामा ने भारत के कालीकट तक समुद्र मार्ग से पहुंचा था और भारत की खोज करते हुए कालीकट के तत्कालिक शासक उसका स्वागत जो राजा जोमरी ने किया था, Vasco da Gama. Next question, Upanishad का फारसी में अनुवाद किस मुगल सम्राट के शासनकाल में हुआ? Option number one Shahjahan, option number B Akbar, option number C Jahangir, option number D Aurangzeb. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शाहजहां। उपनिषद का फारसी अनुवाद सीर ए अकबर है, जो दारा शिकोह की रचना, इसकी रचना शाहजहां के काल में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बुद्ध की खड़ी प्रतिमा निम्न में से किस काल में बनाई गई? ऑप्शन नंबर वन गुप्त काल, ऑप्शन नंबर बी कुषाण काल, ऑप्शन नंबर सी मौर्य काल, ऑप्शन नंबर डी गुप्तोत्तर काल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुषाण काल में। कुषाण युग में ही मथुरा से बुद्ध एवं बोधिसत्व की खड़ी व बैठी मुद्रा में बनी हुई मूर्तियां मिली है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारी जल एक प्रकार का ऑप्शन नंबर वन शीतलक है, ऑप्शन नंबर बी मंदक है, ऑप्शन नंबर सी अयस्क है, ऑप्शन नंबर डी ईंधन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी मंदक है। भारत में परमाणु परियोजना के संचालन में भारी जल यानी D two O, D two O की विशिष्ट भूमिका है। इसका उपयोग उच्च दाब वाले गुरु जल रिएक्टरों में नियंत्रण और शीतलक के रूप में किया जाता है। प्रथम भारी जल संयंत्र 1961 ईस्वी में बंगाल में लगाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यूट्रॉन की खोज किसने की? ऑप्शन नंबर वन चैडविक ने, ऑप्शन नंबर बी रदरफोर्ड ने, ऑप्शन नंबर सी बोरे ने बोर ने, ऑप्शन नंबर डी न्यूटन ने। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चैडविक ने। न्यूट्रॉन की खोज चैडविक ने 1932 ईस्वी में की थी। इसकी मात्रा प्रोटॉन की मात्रा के बराबर होती है और इस प्रकार आवेश नहीं रहता है। आवेश रहित होने के कारण इसका प्रयोग नाभिकीय विखंडन में किया गया। परमाणु का प्रथम विखंडन तथा परमाणु शोध की खोज रदरफोर्ड ने की थी। गुरुत्वाकर्षण तथा गति के नियम की खोजकर्ता न्यूटन ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में लौह अयस्क उत्पादन में प्रथम स्थान है। Option number one Philippines, option number B America, option number C Soviet संघ, ऑप्शन नंबर डी भारत का। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सभा का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? Option number one Rajya Sabha, option number B Lok Sabha, option number C Vidhan Sabha, option number D Vidhan Parishad. इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राज्य सभा का। अनुच्छेद चौसठ के तहत भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होगा, अन्य कोई लाभ पर पद नहीं धारण करेगा यदि उपराष्ट्रपति राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है तब। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? ऑप्शन नंबर वन तीन वर्ष, ऑप्शन नंबर बी पाँच वर्ष, ऑप्शन नंबर सी छः वर्ष, ऑप्शन नंबर डी दो वर्ष। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छः वर्ष का। राज्यसभा का एक अस्थायी निकाय है। इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। इसके सदस्य का प्रति इसके सदस्य का एक बटा तीन सदस्य प्रत्येक दो वर्ष पर सेवानिवृत्त होते रहते हैं। अनुच्छेद तिरासी के वन में कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वेज नहर किन दो नहरों को मिलाती है? ऑप्शन नंबर वन अरब सागर का अरब सागर काला सागर, ऑप्शन नंबर बी भूमध्य सागर लाल सागर, ऑप्शन नंबर सी काला सागर लाल सागर को, ऑप्शन नंबर डी हिंद महासागर लाल सागर को। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भूमध्य सागर को लाल सागर से। स्वेज नहर का निर्माण अठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ। इस नहर में उत्तरी प्रवेश द्वार पर भूमध्य सागर की ओर पोर्ट सहित तथा दक्षिण दक्षिण प्रवेश द्वार पर लाल सागर की ओर पोर्ट स्वेज स्थित है। इस नहर के उत्तरी भाग में लिटिल झील, दक्षिण भाग में ग्रेट बीटर खारे पानी की झीलें हैं। उन्नीस सौ छप्पन में उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में मिस्र के द्वारा इस नहर का राष्ट्रीयकरण किया गया कर्नल नासिर द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल चित्रकला के विषय में कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन नंबर वन युद्ध दृश्य, ऑप्शन नंबर बी पशु पक्षी और प्राकृतिक दृश्य, ऑप्शन नंबर सी दरबारी चित्रण, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। मुगल काल में पशु पक्षियों के अंकन में मंसूर को एवं मानवीय चित्रण में बिशन बिशन दास को महारत हासिल थी। शाहजहां के काल के प्रभामंडल व दरबारी चित्रण का विशेष विकास हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर कालीन सैन्य व्यवस्था आधारित थी। ऑप्शन नंबर वन मनसबदारी, ऑप्शन नंबर बी जमींदारी, ऑप्शन नंबर सी सामंतवादी, ऑप्शन नंबर डी आईन ए दहशाला। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मनसबदारी।
अरबी भाषा में मनसब्द मनसब्द का शाब्दिक अर्थ मुगलकालीन सैन्य व्यवस्था मनसबदारी प्रथा पर आधारित थी। अकबर द्वारा प्रारंभ की गई इस व्यवस्था में उन व्यक्तियों को सम्राट द्वारा एक पद प्रदान किया जाता था जो शाही सेना में होते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल काल में सेना का प्रधान निम्न में कौन होता था? Option number one Shahna ए पील, option number B Mir Bakshi, option number C Wazir, option number D Sawah Nigar. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B Mir Bakshi. Mughal काल में सेना का प्रधान मीर बख्शी होता था। वही सैनिकों के हुलिया, वेतन, घोड़ों आदि की जांच करता था। मनसबदारों की नियुक्ति की सिफारिश भी वही करता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर जब किसी इंस्टाग्राम को इंटमेंट और एग्जीक्यूट करता है तो उसमें होने वाले events. Option number one execution cycle, option number B instruction cycle, option number C working cycle, option number D मशीनी साइकिल। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A execution cycle. Next question, सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ स्थानांतरित की थी? Option number one Prayag, option number B Delhi, option number C Kannauj, option number D Rajgir में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कन्नौज में। सम्राट हर्षवर्धन का शासनकाल 606 ईस्वी से लेकर छः सौ सैंतालीस ईस्वी यानी लगभग 606 में थानेश्वर की गद्दी पर बैठा था। इसके विषय में जानकारी बाणभट्ट के हर्षचरित्र से मिलती है। हर्षचरित्र अपनी राजधानी थानेश्वर से कन्नौज ले आया था। समृद्धि एवं ऐश्वर्य के कारण इसे महोदय नगर भी कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहत्तर व्यापारी चीन में किसके कार्यकाल में भेजे? ऑप्शन नंबर वन कुलीनुग प्रथम, ऑप्शन नंबर बी राजेंद्र प्रथम, ऑप्शन नंबर सी राजराज प्रथम, ऑप्शन नंबर डी राजाधिराज प्रथम। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कुलीनुग प्रथम। कुतलुंग ने बहत्तर व्यापारियों का दूत मंडल चीन भेजा था। ज्ञातव्य है कि इसके पहले राज महाराज प्रथम और राजेंद्र प्रथम ने भी चीन में अपने राजदूत भेजे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ ट नहीं, यहाँ ड होगा, एड्स। एड्स का कारण है। Option number one bacteria, option number B फफूंदी, option number C virus, option number D amoeba. इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C virus. AIDS एक संक्रामक रोग है जो एच I we के विषाणु के संक्रमित होने से फैलता है। यह जानलेवा रोग है जिसका निदान अभी तक ढूंढा नहीं जा सका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्रायोजेनिक इंजन का इस्तेमाल होता है। ऑप्शन नंबर वन बोइंग में, ऑप्शन नंबर बी तीव्र रेल इंजन के रूप में, option number C space shuttle में, ऑप्शन नंबर डी परमाणु भट्टी में। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C space shuttle में। कम तापमान को क्रायोजेनिक कहा जाता है। वैज्ञानिक दृष्टि से शून्य से 150 डिग्री सेल्सियस नीचे के तापमान को क्रायोजेनिक तापमान कहा जाता है। क्रायोजेनिक प्रौद्योगिकी के अंतर्गत उपग्रह प्रक्षेपण यान में द्रव हाइड्रोजन एन एच टू माइनस दो सौ तिरपन डिग्री सेल्सियस एवं द्रव ऑक्सीजन ओ टू माइनस एक सौ अस्सी डिग्री सेल्सियस का उपयोग किया जाता है, जो रॉकेट को अधिक शक्ति प्रदान करता है। इसरो ने फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में क्रायोजेनिक इंजन तमिलनाडु के महेंद्रगिरी से सफल परीक्षण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्धात पुरुष एक समान महिला से विवाह करता है, वृद्धता से वृद्धता के लक्षण उत्पन्न होंगे उसके डैश डैश। ऑप्शन नंबर वन पुत्रों में, ऑप्शन नंबर बी पुत्रियों में, ऑप्शन नंबर सी पुत्रों के पुत्रों में, ऑप्शन नंबर डी पुत्रियों के पुत्रों में। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी पुत्रियों के पुत्रों में। वृद्धता एक्स क्रोमोसोम संबंधित रोग है। यह वृद्धता पुरुष एवं सामान्य महिला से विवाह करता है तो बच्चों के वृद्धार्थ होने की प्रक्रिया इस प्रकार होती है। एक्स वाई एक्स एक्स, ये वाई एक्स है और एक्स एक्स है, मिलता है तो एक्स बराबर पुत्री। एक्स पुरुष का एक्स क्रोमोसोम वर्धात है, अर्थात पुत्र एक्स वाई वर्धात नहीं होगा, जबकि पुत्री का एक्स एक्स में वृद्धता के लक्षण हैं। चूँकि महिलाओं के अंधापन का प्रभाव नहीं पड़ता। इसलिए पुरुष एवं महिला के पुत्री के पुत्र होगा तो वह वंध्यता से प्रभावित होता है। अतः विकल्प डी करेक्ट है, पुत्रियों में, पुत्रियों के पुत्रों में होता है। नेक्स्ट, थैंक यू फ्रेंड्स, अच्छा लगता है लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन दबाना नहीं भूलें।